जय गौ माता की, जय भारत माता की। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करता हूं कि माँ भगवती की कृपा से आप लोग बहुत अच्छे होंगे और माँ भगवती आप लोगों को अच्छे बनाए भी रखे, क्योंकि आप अच्छे हैं और माँ की कृपा आपको सदैव अच्छे बनाए भी रखेगी। मैं अंशुमन शर्मा आप सबका आपके अपने चैनल ज्योतिष साधना केंद्र में स्वागत करता हूं और आज एक नए विषय को लेकर माँ का आदेश हुआ है। आदेश का छोटा सा हिस्सा आप लोगों के हिस्से में भी है, ताकि आप इस जानकारी को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें और ज्ञान को जितना बांटते हैं उतना बढ़ता है और हम एक शेयर से और लोगों की भी मदद कर सकते हैं। विषय क्या है? विषय रहेगा दोस्तों घर को लेके और घर में ईशान कोण को लेके। ईशान कोण बड़ी अहमियत रखता है और ये जानकारी अब उन लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो जाती है और बहुत ज़्यादा ज़रूरी भी हो जाती है जो आगे मकान खरीदने वाले हैं या फिर मकान को बनाने वाले हैं। पर जिन घरों में पहले से ये है वो इसमें बदलाव करके अपनी समस्याओं से, अपनी परेशानियों से छुटकारा पा सकते हैं। आगे बढ़ने से पहले फिर से एक छोटा सा निवेदन, आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और यदि आप हमारे इस वीडियो को इस समय सोशल मीडिया के किसी भी माध्यम से देख रहे हैं तो पूरी जानकारी आपको केवल आपके अपने चैनल ज्योतिष साधना केंद्र यूट्यूब पर प्राप्त होगी। नए हैं तो बेल आइकन को प्रेस करें और यदि बेल आइकन को प्रेस करें, यदि पुराने हैं तो पुरानों की भी जिम्मेवारी है भाई, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अब चलिए इस विषय पर आगे बढ़ते हैं। विषय है घर को लेके। दोस्तों, जब हम इस दुनिया में पैदा होते हैं तो हम तीन घरों के साथ हमारा जन्म होता है। पहला घर हमारा ये शरीर होता है जिसमें हमारी आत्मा निवास करती है। दूसरा घर हमारा वो परिवार होता है जिसमें हम जन्म लेते हैं, एक छत मिलती है, एक ज़मीन मिलती है। और तीसरा हमारा जो घर होता है ये संसार, ये देश, ये पूरी दुनिया, ये भी हमारा घर ही है। तीनों का हमें ध्यान रखना चाहिए। तीनों में कोई ऐसी चीज़ ना हो जिससे हमें परेशानियों का सामना उठाना पड़े। तो आज मैं आप सबके सामने अपने जीवन का पाँच से बाईस तक के बीच का एक एक्सपीरियंस शेयर करने जा रहा हूं और लाखों केसों पर स्टडी के बाद ये एक्सपीरियंस बना है और उम्मीद करता हूं कि ये जानकारी आपके जीवन में बड़ा मायने रखेगी और आपके जीवन में बदलाव जरूर लेके आएगी। दोस्तों, मैंने 2005 से ज्योतिष में कदम रखा था। केसों को हैंडल करना स्टडी पहले हो चुकी थी और लाखों की संख्या में केसों पर स्टडी करके मैंने पाया है कि घर में यदि ईशान कोण में टॉयलेट या वॉशरूम बना दिया जाता है तो ये दुर्भाग्य को जन्म दे देता है और दुखों का पिटारा खोल देता है। ऐसी गलती आप ना करें, क्योंकि ऐसी गलती के लिए फिर बाद में पछताने के अलावा और कुछ भी नहीं बचता है। मैंने दोस्तों एक एग्जाम्पल के तौर पे यदि 100 केस हैं और 100 केसों में यदि उन्होंने अपने घर में ईशान कोण में, ईशान कोण बनता कहाँ पे है? आ, उत्तर पूर्व के बीच का कोना। चार दिशाएं हमारा मार्गदर्शन करती हैं, उत्तर पूर्व दक्षिण पश्चिम। दिशाएं 10 होती हैं, पर आप ज्यादातर केवल चार को जानते हैं, बाकियों के बारे में फिर कभी। लेकिन आज हम पांचवीं दिशा के बारे में बात कर रहे हैं। उस दिशा का नाम है ईशान कोण। इस ईशान कोण में यदि 100 लोगों ने घर बनाया था तो 98 लोगों ने, मैंने ये दुखदाई घटना अपने आंखों से भी देखी है और सुनी भी है कि उन परिवारों में घर के एक ऐसे सदस्य को खोया है जिससे बड़ी उम्मीदें थी कि वो परिवार का आगे जीवन निर्वाह करेगा, जिम्मेवारियों को संभालेगा। उन परिवारों ने ऐसे ऐसे प्रिय अपने पुत्रों को, भाइयों को, माँ-बाप को खोया है। और ज्यादातर इसमें समय से पहले जाने वाले, अर्थात जिनकी कुंडली में किसी भी प्रकार का कोई अल्पायु योग नहीं था, अष्टम स्थान में शनि नहीं था, कोई अल्पायु किसी भी प्रकार का योग नहीं था, परंतु फिर भी उन्होंने समय से पहले किसी रोड एक्सीडेंट में अपने जीवन को नष्ट कर लिया या फिर मानसिक परेशानी के कारण किसी भी प्रकार का जहर खाकर या आग लगाकर या नहर में कूद के अपना जीवन जो है नष्ट कर लिया। ईशान कोण में टॉयलेट और वॉशरूम का बनाना इतना खतरनाक होता है। केवल 2% लोग ऐसे मिले हैं जिनके घर में ईशान कोण में यदि बाथरूम टॉयलेट है, परेशान वो भी हैं। कोई शारीरिक रूप से परेशान है, कोई मानसिक रूप से परेशान है। जितने भी लोगों ने इस कोने में वॉशरूम या टॉयलेट को बनाया, दोस्तों मैंने हर इंसान को केवल परेशान ही पाया है। और आज मेरा आपके जीवन में अपनी लाइफ का एक्सपीरियंस शेयर करने का केवल एक ही अर्थ है कि इस तरह की परेशानी आप लोगों को जीवन में ना देखनी पड़े। आप ये गलती ना दोहराएं, आप ये गलती ना करें, क्योंकि इस गलती का समाधान बहुत मुश्किल हो जाता है, बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाता है। अब आपके मन में प्रश्न होगा कि ऐसा क्या है इस कोने में कि हम इस कोने में वॉशरूम टॉयलेट को क्यों ना बनाएं। दोस्तों ये कोना हमारे जीवन में बहुत ज्यादा अहमियत रखता है। हमारे जीवन में पॉजिटिविटी का संचार केवल दसों दिशाओं में इस कोने से बड़ा अहमियत रखता है संचार होने में।
अर्थात दैविक शक्तियां जो घर में प्रवेश करती हैं, हमारे पितर पूर्वज या माँ भगवती या परमेश्वर, वो केवल इसी कोने से ही प्रवेश करेंगे। भले ही हमारे मकान का मुख उत्तर में हो, पूर्व में हो, पश्चिम में हो, दक्षिण में हो, इससे कोई मतलब नहीं है। दैविक शक्तियों को मतलब केवल ईशान कोण से है। और आप थोड़ा सा सोच के देखिए, यदि आप कहीं पर जाना चाहते हैं और आपके रास्ते में यदि दुर्गंध डाल दी जाए, जिस रास्ते से आपका आना जाना है, आप तो एक कीचड़ को बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं, पानी को बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं, तो सोचिए जिस कोने से हमारे घरों में दैविक शक्तियों ने प्रवेश करना है, यदि उस कोने में इस तरह की स्थितियां देखने को मिलती हैं तो फिर दैविक शक्तियां कैसे प्रवेश करेंगे। अनावश्यक मृत्युओं का कारण क्या होता है? अनावश्यक मृत्युओं का कारण क्या होता है कि कलयुग है, दैत्य शक्तियां इसमें बड़ी प्रबल हैं, तामसिक शक्तियां बड़ी प्रबल हैं। अधोगति को समय से पहले मृत्यु को प्राप्त करने वालों की संख्या बहुत ज्यादा है। बिना किसी कारण के जो मृत्यु को प्राप्त हो जाते हैं, जो जोश में होश को खो बैठते हैं, तो ऐसी शक्तियां घर में अपना रहन बसेरा बना लेती हैं, क्योंकि वहां पर पॉजिटिव शक्ति का तो संचार कहीं से होने की उम्मीद नहीं है। चारों तरफ केवल तामसिक प्रवृत्ति की शक्तियां और नेगेटिविटी। कोई तंत्र मंत्र किसी ने कर दिया या फिर मानसिक रूप से परेशान हो गए हैं या कोई घर में ऊपरी पराई प्रवेश कर गई है, तो मैं ये दावा करता हूं कि वो परिवार जिस परिवार के घर में कोने में यदि इस ईशान कोण में यदि बाथरूम या टॉयलेट है, तो मैं दावा करता हूं इस चीज का कि वो अपने पूरे जीवन में यदि वो तंत्र मंत्र के चक्कर में पड़ गया है, घिर गया है, शत्रुओं से घिर गया, तो उसको निकालने वाला कोई नहीं है। है तो केवल समाधान एक कि इस टॉयलेट को हटा दिया जाए, तो तभी आपको पूरा गहराई से उस जगह को साफ कर दिया जाए, फिर आप इन समस्याओं से छुटकारा पा सकते हैं। वरना आपके जीवन में केवल नेगेटिविटी ही हैवी रहेगी, पॉजिटिविटी आपके इर्द गिर्द भी नहीं रहेगी। और अगर आप इसको अपने जीवन में आजमाना चाहते हैं तो आप कुछ दिन बाहर रह के देखिए और फिर उस घर में रह के देखिए दोस्तों, आप जमीन आसमान का अपने जीवन में अंतर महसूस करेंगे। क्योंकि हमारे जीवन में जो जो वस्तुएं हैं, घर है, परिवार है, सबकी एक ऊर्जा है और वो ऊर्जा हर समय उत्पन्न होती रहती है, बढ़ती रहती है, घटती रहती है।
जैसे कि शादी के माहौल में जाएं तो बड़ा अच्छा फील होता है, फीलिंग अच्छी आती है, क्योंकि वहां पे ऊर्जा हर तरफ खुश है शख्स, कोई भी जो आया हुआ है वहां पर हर बंदा खुश है, तो पॉजिटिविटी की फीलिंग आएगी, अच्छा सोचेंगे। और यदि शमशान घाट में जाना पड़ जाए या किसी परिवार में कोई घटना घट गई या मरघट में जाना पड़ जाए तो वहां पे केवल नेगेटिविटी का माहौल, क्योंकि वहां पर ऊर्जा केवल दर्द भरी ही उत्पन्न हो रही है, तो इसलिए वो नेगेटिविटी का माहौल बन जाता है। हम अपने इर्द गिर्द जितनी पॉजिटिविटी को पैदा करेंगे हम लोग उतना ही हैप्पी रहेंगे, उतना ही खुश रहेंगे। और जितना हम लोग नेगेटिविटी को पैदा करेंगे, अर्थात नेगेटिव माहौल में रहेंगे, जब आप ज्यादा परेशान हो जाते हैं, किसी बीमारी से ग्रसित हो जाते हैं, तो डॉक्टर आपको क्या सलाह देता है कि आप कहीं घूमने चले जाइए। क्यों? क्योंकि उसको पता है कि आप जिस माहौल में रह रहे हैं वहां पर नेगेटिविटी है और कहीं बाहर जाएंगे तो वहां आपको पॉजिटिविटी जरूर मिलेगी। तो दोस्तों, इस जानकारी को आप लोग समझिएगा और जो आपके प्रियजन है, कोई मित्र है, मैं तो कहता हूं शत्रु को भी बताइएगा, क्योंकि दोस्तों शत्रुता तभी तक तो है जब तक वो जिंदा है और हम जिंदा है। जब या वो नहीं है तो फिर शत्रुता किस काम की। तो अच्छी जानकारी हमें अपने शत्रुओं तक भी शेयर करनी चाहिए। और इस कोने में क्या रखना चाहिए, सबसे जरूरी क्या है, सबसे अच्छा तो है आप इस कोने में मंदिर बनाइए। और यदि आप मंदिर नहीं बनाना चाहते हैं तो आप इस कोने को साफ सुथरा रखिए, डेली वहां पर झाड़ू पोछा करिएगा। और यदि ये भी संभव, इसके साथ साथ में और क्या कर सकते हैं कि आप उस कोने में केले का वृक्ष लगाइए, तुलसी का वृक्ष लगाइए, आनंद आ जाएगा आपको जीवन में। एक चीज और है बड़ी इसमें अहम कि आप इस कोने से जल का प्रवेश अपने घर में ईशान कोण से ही करिएगा, बड़ा अद्भुत नजारा हो जाएगा, क्योंकि जल गंगा माई का अंश है और गंगा माँ विष्णु भगवान के चरणों से उनका उद्गम हुआ था। तो जल का प्रवेश इस कोने से करिएगा और जीवन का आनंद लीजिएगा। जानकारी कैसी लगी है, अच्छी लगी तो कमेंट में जरूर बताइएगा। और मुझे केवल एक ही चीज बड़ी सुनने को अच्छी लगती है, जय गौ माता के कमेंट में जरूर लिखिएगा और जानकारी को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर भी कीजिएगा। एक छोटा सा आग्रह आप लोगों से, बेजुबानों के लिए एक प्रयास जरूर कीजिएगा दोस्तों। आजकल बड़ी दुर्दशा देखने को मिलती है, सड़कों पर गायें भटकती हुई देखने को मिलती है, बेजुबान इधर उधर बिखरे पड़े हुए हैं, कोई एक्सीडेंट से मर जाता है, किसी के पैर पे गाड़ी चढ़ जाती है, पूरा जीवन अपाहिज की जिंदगी उनको जीनी पड़ती है। आप लोग सोचेंगे तो इस समस्या का समाधान जरूर आप लोग निकाल सकते हैं।
आप इस विषय पर सोचिएगा थोड़ा, और जो पहले मैंने विषय आप लोगों को जानकारी दी है उस पर भी जरूर गौर फरमाइएगा और खुश रहिएगा, हैप्पी रहिएगा। माँ भगवती आप लोगों को हमेशा खुश रखे, आपका परिवार हमेशा खुश रहे और सुख शांति के साथ आप लोग आगे बढ़ें। आज के लिए इतना ही, फिर किसी नई जानकारी को लेकर आप लोगों के समक्ष आएंगे और तब तक के लिए जय गौ माता की, जय भारत माता की।